Hi, good morning respected parents और रेस्पेक्टेड स्टूडेंट्स। ये वीडियो हम बना रहे हैं उन सब पेरेंट्स और उन पर उन सब स्टूडेंट्स के लिए जो इस साल एचएस का एग्ज़ाम क्वालिफाई कर गए हैं, मतलब पास हो चुके हैं। तो आप लोगों के दिमाग में जो स्टूडेंट हो, तुम लोगों के दिमाग में तो टेंशन है कौन सा सब्जेक्ट लिया जाए, और जो पेरेंट्स है आप लोगों को भी डिमांड्स मतलब दिमाग में ये चल रहा है कि मेरे बच्चों को किन किस सब्जेक्ट में एडमिशन दिया जाए। मैं, मैं Sk Riajul Midde Serampore girls college के इतिहास डिपार्टमेंट के असिस्टेंट प्रोफेसर हूँ। तो मेरा सजेशंस ये है कि आप लोग अपने जो पेरेंट्स के मैं पेरेंट्स को मैं बोल रहा हूँ कि आप लोग अपने बच्चे को हिस्ट्री सब्जेक्ट में एडमिशन दिला सकते हैं, मतलब एडमिट कर सकते हैं, चाहे वो किसी भी कॉलेज किसी भी यूनिवर्सिटी में हो। तो क्यों क्यों करना है हिस्ट्री? तो एक एक करके हम आउटकम बताते हैं कि हिस्ट्री में पढ़ने के बाद आपको क्या क्या मिल सकता है। पहले हम ये बता देते हैं, जब आपने अपने बच्चों को आर्ट्स में डाले थे माध्यमिक के बाद, मतलब टेंथ के बाद, तो आपके दिमाग में ये था ये कि ये टीचर ये टीचर एक दिन बनेगा। तो टीचिंग प्रोफेशन एक बहुत ही अच्छा प्रोफेशन है जो हिस्ट्री पर पढ़ के वो बन सकता है। ग्रेजुएशन कर ले, उसको ग्रेजुएशन कर लेना है, फिर बीएड कर लेना है। अगर वो आप हायर सेकेंडरी स्कूल के टीचर बनना चाहते हैं या प्राइमरी सेक्शन के लिए भी अलग टीचर ट्रेनिंग होता है, पीटीटीआई का ट्रेनिंग होता है, तो उसमें भी ट्रेनिंग लेके वो प्राइमरी स्कूल के टीचर बन सकते हैं, तो स्कूल टीचर बन सकते हैं। दूसरा, अगर वो वेस्ट बंगाल से हैं तो हर स्टेट का एक हाईएस्ट लेवल के लिए एग्जाम होता है, एग्जीक्यूटिव ऑफिसर्स जो होते हैं उनको बनने के लिए। तो हमारे वेस्ट बंगाल में डब्ल्यू बी सी एस एग्जाम होते हैं, तो उसमें दो सेक्शन होते हैं, prelim and main. Prelim exam जो होता है उस पेपर में हिस्ट्री का क्वेश्चन आता है, तो आप हिस्ट्री के अलावा वो क्वालिफाई नहीं कर पाओगे वो पेपर। और मेन पेपर में हिस्ट्री सब्जेक्ट रख सकते हो, तो हिस्ट्री सब्जेक्ट में रख के बहुत सारे लोग W B C S officers बन रहे हैं। अगर आप नेशनल लेवल में चले जाते हो तो I S, U P S C जो भी एग्जाम्स, बड़े बड़े एग्जाम है, वो वो भी प्रीली सेक्शन होता है, मेन सेक्शन होता है, उसमें भी हिस्ट्री प्रीली सब्जेक्ट में रहता है और मेन सब्जेक्ट में भी हिस्ट्री रख के बहुत सारे लोग क्वालिफाई करते हैं। मैं तो बहुत सारे लोगों को ये भी जानता हूँ जो साइंस बैकग्राउंड से थे, लेकिन मेन पेपर उन्होंने हिस्ट्री रखा और आईएएस एग्जाम क्वालिफाई कर लिए। जो भी आईपीएस ऑफिसर्स बनते, बहुत सारे लोगों को मैंने सुना है, देखे हैं, आप लोग भी देखे होंगे, हिस्ट्री पढ़ते थे विदाउट मतलब हिस्ट्री सब्जेक्ट मेंस में रखे थे। तो हिस्ट्री के अलावा हमारे देश के किसी भी एग्जाम में आप क्वालिफाई कर नहीं सकते। एंशिएंट मेडिवल मॉडर्न सेक्शंस बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चंस आता है हर एग्जाम में। आप तीसरे सेक्शन में आता है कि आप अगर प्राचीन प्राचीन भारत की इतिहास जो संस्कृति में अगर पढ़ते हैं, मतलब एंशिएंट इंडियन हिस्ट्री, तो उसमें सेक्शन बहुत अलग अलग है। आर्कियोलॉजी में आप जा सकते हो, आर्कियोलॉजी आर्कियोलॉजिस्ट बनने के लिए आर्कियोलॉजी का कोर्स होता है, ग्रेजुएशन के बाद पोस्ट ग्रेजुएट कर लीजिए आर्कियोलॉजी में, फिर आपको जॉब मिल सकता है, आर्कियोलॉजिस्ट बनना बनने के लिए मौका मिल जाएगा। अगर आप बनना चाहते हैं म्यूजियोलॉजिस्ट, म्यूजियम में जॉब करना है तो म्यूजियोलॉजी का पोस्ट ग्रेजुएट कोर्स कर लीजिए, उसमें भी आप म्यूजियोलॉजिस्ट बन सकते हैं। और बहुत सारे सेक्शन जैसे साउथ ईस्ट एशियन स्टडीज़ हुआ, इसमें साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज़ के साथ जो रिलेशन है उसके बारे में जानकारी और जॉब भी मिल सकता है। या वर्ल्ड लेवल में अगर अगर आप वर्ल्ड लेवल में काम करना चाहते हैं तो बहुत सारे नॉलेज आपको हिस्ट्री से मिलता है। और सबसे बड़ी बात यह है कि रेलवे, बैंक, हमारे देश के जितने भी एग्ज़ाम होते हैं उसमें हिस्ट्री का क्वेश्चन आता है। हिस्ट्री के क्वेश्चन के अलावा क्वेश्चन ही नहीं होता है। तो मतलब हिस्ट्री बहुत ही इंपॉर्टेंट पेपर है। विदाउट हिस्ट्री ये कुछ भी क्वेश्चन, कुछ भी कुछ भी एग्ज़ाम क्वालिफाई करना नामुमकिन है। और अगर आप कॉलेज के टीचर बनना चाहते हो, यूनिवर्सिटी के टीचर बनना चाहते हो, तो आप ग्रेजुएशन कर लीजिए, पोस्ट ग्रेजुएट कर लीजिए और उसके बाद नेट सेट क्वालिफाई कर लीजिए। आप वेस्ट बंगाल के हो या किसी भी स्टेट के हो, वो तो क्वालिफाई कर ही रहे हो। और पूरा देश के लिए, हर कॉलेज यूनिवर्सिटी के लिए सेंट्रल लेवल में भी आप एलिजिबल बन जाओगे ये नेट सेट क्वालिफाई करने के बाद। तो हिस्ट्री पढ़ के आप प्रोफेसर भी बन सकते हो और आप रिसर्च सेक्शन में भी जा सकते हो। रिसर्च मतलब पीएचडी करके आप पूरा दुनिया भर के जहाँ पर भी जाके भी रिसर्च कर सकते हो। बहुत ही आज आप अभी तो हमारे सेंट्रल गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट बहुत सारे स्कॉलरशिप हम लोगों को देते हैं, तो पैसे की भी चिंता नहीं है, आ, मतलब दिक्कत ही नहीं है। अगर सिंगल चाइल्ड होते तो इंदिरा गांधी जो सिंगल चाइल्ड स्कॉलरशिप पहले मिलता था, तो वो बहुत बहुत अच्छा स्कॉलरशिप है। बहुत सारे स्वामी विवेकानंद जी का स्कॉलरशिप मिलता है और बहुत सारे मौलाना अबुल कलाम आज़ाद जी का स्कॉलरशिप मिलता है, राजीव गांधी फेलोशिप मिलता है, बहुत सारे बहुत सारे फेलोशिप, हर स्टेट का अलग अलग फेलोशिप्स है। हर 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 मतलब हर सेक्शन में अगर रिसर्च अगर आप करना चाह रहे हैं तो ऑप्शन बना है। तो बहुत अच्छा खासा पैसे अगर मिल पैसे मिलते हैं तो आपको पैसे की दिक्कत नहीं है, आप रिसर्च कर सकते हैं। रिसर्च कंप्लीट करने के बाद आप प्रोफेसर बन सकते हैं। तो बहुत ही बढ़िया अपॉर्चुनिटी है हिस्ट्री अगर पढ़ना चाहते हैं तो। तो बहुत ही बहुत ही अच्छा अपॉर्चुनिटी है आपके पास। तो आप लोग कंफ्यूज मत होइए कि आर्ट्स में आर्ट्स फैकल्टी से आ, मतलब आर्ट्स पढ़ के आए हैं आपका बच्चे, तो आप हिस्ट्री में एडमिट करा सकते हैं। तो बहुत ही अच्छा सब्जेक्ट है। और लास्ट में हम बोलेंगे हिस्ट्री हम लोगों को सबको जानना है, क्योंकि इतना बड़ा देश, हमारा देश इतना बहुत ही इतना पुराना देश है, तो हम लोग हमारे देश के इतिहास बहुत ही बहुत ही ज़बरदस्त है। दुनिया लोग दुनिया फॉलो करते थे, आज भी फॉलो करते हैं। तो इतिहास सबको जानना चाहिए, हिस्ट्री सबको जानना चाहिए और हमारे संस्कृति, हमारे समाज, हमारे अर्थनीति को आगे लेके जाने के लिए हिस्ट्री बहुत ही इम्पोर्टेंट सब्जेक्ट है। तो आशा करते हैं आप लोगों को थोड़ा बहुत भी क्लैरिफिकेशन मिला होगा कि हिस्ट्री पढ़ के क्या क्या कर सकते हैं। तो आ, आ, आशा करते हैं बहुत सारे स्टूडेंट्स हिस्ट्री में आएंगे। और एक बात के ऊपर ध्यान दीजिएगा, एंड में हम ये बोल रहे हैं कि इंग्लिश लैंग्वेज के ऊपर ध्यान दीजिएगा, वो लिख पाए या बोल पाए। लिखना बोलना हिस्ट्री सब्जेक्ट के लिए आने वाले दिनों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, हो जा रहा है। तो उस बात के आ, उस उस बात के ऊपर ध्यान दीजिएगा कि जो स्टूडेंट्स हैं उसको इंग्लिश में डेवलप कैसे किया जाए। तो स्टूडेंट्स को भी हम बोल रहे हैं कि तुमको भी ये ध्यान देना है कि इंग्लिश लिखना और पढ़ना बहुत ही इम्पोर्टेंट हो जा रहा है आने वाले दिनों के लिए, हर सब्जेक्ट के लिए, हिस्ट्री के लिए भी आ, ये लागू है। तो आइए हिस्ट्री में ज्वाइन कीजिए। स्टूडेंट लोगों को बोलते हैं आप आओ हिस्ट्री में ज्वाइन करो, बहुत ही अच्छा अच्छा सब्जेक्ट है, मज़ा आएगा। तो वीडियो यहीं पर ख़त्म करते हैं। दोस्त लोगों के साथ शेयर करो और जो पेरेंट्स है हम बोल रहे हैं कि आप लोग चिंता मत कीजिए। तो आशा करते हैं थोड़ा बहुत मदद मिला है। Thank you.